हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम bihar के Today Breaking News 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप bihar के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर, bihar के कृषि विभाग में छब्बीस सौ सड़सठ पदों पर शीघ्र होगी नियुक्ति, बीएसएससी से निकलेगा विज्ञापन। जी हां, bihar सरकार शीघ्र ही कृषि विभाग में विभिन्न श्रेणी के छब्बीस सौ सड़सठ पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने जा रही है। इसमें प्रखंड कृषि अधिकारी के सात सौ चौहत्तर पद, सहायक निदेशक कोटि वन और वर्ग टू के उन्यासी पदों का रोस्टर क्लियरेंस करते हुए सामान्य प्रशासन विभाग को नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की अनुशंसा भेज दी गई है। इसके साथ ही कृषि समन्वयक के चौदह सौ सत्तर पद, उद्यान सेवक के दो सौ सैंतालीस पद तथा उद्यान लिपिक के सतासी पदों का रोस्टर क्लियरेंस करते हुए कर्मचारी चयन आयोग को कृषि विभाग द्वारा अनुशंसा भेजी गई है। आपको बता दें कि कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने यह घोषणा मंगलवार को विभाग के नवनियुक्त दो सौ अट्ठाईस कृषि अधिकारियों के प्रवेशकालीन प्रशिक्षण शिविर के शुभारंभ कार्यक्रम में किया। बड़ी खबर, bihar में अगले दो दिनों बाद तेज आंधी बारिश के साथ ठनका गिरने की आशंका, मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। जी हां, अगले 48 घंटे में दक्षिण पश्चिम और मध्य bihar में जबरदस्त लू चलने का आसार है। आईएमडी के पूर्वानुमान के मुताबिक 30 अप्रैल और 1 मई को 40 किलोमीटर प्रति घंटे की हवा के साथ बारिश होने की संभावना है। ठनका गिरने की भी आशंका है। आईएमडी ने आपको बता दें कि भीषण गर्मी ने शहर के अस्पतालों में मरीजों की संख्या अचानक बढ़ा दी है। ओपीडी में आने वालों में सबसे ज्यादा संख्या बच्चे व बुजुर्गों की है। मेडिसिन ओपीडी में सबसे ज्यादा मरीज आ रहे हैं। इनमें आंखों में सूखापन व लाल होने की समस्या बढ़ गई है। तेज धूप व दूषित खान पान से मरीज सर्दी व खांसी से पीड़ित होकर अस्पताल आ रहे हैं। खासकर पीएमसीएच व आईजीआईएमएस के शिशु वार्ड भर गए हैं। दोनों ही अस्पताल के मेडिसिन विभाग के ओपीडी में गर्मी के सर्दी, खांसी व बुखार से पीड़ित मरीजों की संख्या बीस फीसदी बढ़ गई है। अगली बड़ी खबर, bihar में बीएड के संयुक्त प्रवेश परीक्षा 23 जून को 17 मई तक होगा ऑनलाइन आवेदन। 5 विषय से 120 प्रश्न पूछे जाएंगे। जी हाँ, बीएड सत्र 2022-24 में संयुक्त प्रवेश परीक्षा 23 जून को होगी। इसके लिए 17 मई तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा, जबकि लेट फाइन के साथ 21 मई तक ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किया जाएगा। इस बार भी परीक्षा के लिए ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय को नोडल विश्वविद्यालय बनाया गया है। भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर के विद्यार्थी स्थानीय बीएड कॉलेज का चयन कर रहे हैं। बड़ी खबर, bihar में बिजली संकट एक से दो दिनों में होगा खत्म, मंत्री विजेंद्र यादव ने कही ये बात। जी हाँ, प्रचंड गर्मी के बीच bihar में भी बिजली का संकट गहराता हुआ नजर आ रहा है। राजधानी पटना समेत कई जिलों में लगातार पावर कट देखने को मिल रहा है और बिजली संकट को लेकर ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव का ताजा बयान सामने आया है। मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा है कि bihar में अगले एक से दो दिनों में बिजली संकट खत्म हो जाएगा। मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि bihar में फ़िलहाल जितनी बिजली की ज़रूरत है, उससे 1000 मेगावाट कम बिजली मिल पा रही है, लेकिन अगले एक से दो दिनों में यह समस्या दूर कर ली जाएगी। विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा कि आज नवीन नगर बिजली यूनिट से bihar को बिजली मिलने लगेगी। एक यूनिट से आपूर्ति शुरू होने की वजह से लगभग 600 मेगावाट बिजली मुहैया हो पाएगी। इससे bihar के उन इलाकों में बिजली सप्लाई की जाएगी जहां अब तक थोड़ी कमी है। अगली बड़ी खबर, bihar प्रदूषण नियंत्रण परिषद का आदेश, नदी किनारे अब नहीं खोले जाएंगे ईंट भट्टे। जी हाँ, bihar में पर्यावरण संरक्षण को मद्देनजर रखते हुए अब गंगा व अन्य नदियों के किनारे अब नए ईंट भट्टे नहीं खोले जाएंगे। इसके साथ ही एक किलोमीटर के दायरे में दूसरा ईंट भट्टा भी नहीं होगा। वहीं राष्ट्रीय राजमार्गों से ईंट भट्टे की दूरी 200 मीटर और फोर लेन से 300 मीटर से ज़्यादा रखनी होगी। bihar राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। प्रदूषण नियंत्रण परिषद के आदेश में नदी, राजमार्ग और आबादी के नजदीक नए ईंट भट्टा खोलने पर रोक लगाई गई है। हालांकि इस आदेश से पुराने ईंट भट्टे पर असर नहीं पड़ेगा। इन क्षेत्रों में पहले से चल रहे पुराने ईंट भट्टे को पहले से तय मानकों का ही पालन करना होगा। वहीं नए ईंट भट्टे खोलने के मानकों पर सख्ती बरती जा रही है। अगली बड़ी खबर, पटना में अब रोड के हिसाब से चलेंगे ऑटो और ई रिक्शा, ट्रैफिक जाम और प्रदूषण से होगा बचाव। जी हाँ, bihar की राजधानी पटना को जाम एवं प्रदूषण से निजात दिलाने के लिए अब पटना परिवहन विभाग नया प्लान बनाने जा रहा है। अब शहर से किस रोड पर कितने ऑटो चलेंगे वह किस रंग के होंगे, इसका निर्धारण किया जाएगा। परिवहन विभाग ने इसको लेकर कवायद भी शुरू कर दिया है। साथ ही अब ऑटो और ई रिक्शा को परमिट भी रूट के आधार पर दिया जाएगा। इसके साथ ही प्रत्येक रूट पर चलने वाले ऑटो और ई रिक्शा के लिए अलग से कोड का निर्धारण किया जाएगा। कोड के साथ साथ लोगो भी दिया जाएगा ताकि एक रोड का ऑटो दूसरे रोड पर नहीं चल सके। इससे अनावश्यक गाड़ियों से शहर के सड़कों को राहत मिलने की उम्मीद है, जिसमें जाम की समस्या में भी कमी आएगी। खबर, bihar के इन चार बड़े शहरों में बनेंगे रिंग रोड, केंद्र सरकार ने दी हरी झंडी। जी हां, bihar के चार शहरों में रिंग रोड बनाने पर केंद्र सरकार ने सैद्धांतिक सहमति दे दी है। bihar सरकार के प्रस्ताव को हरी झंडी देते हुए केंद्र सरकार ने एनएचएआई को गया, दरभंगा, मुजफ्फरपुर व भागलपुर में रिंग रोड के लिए फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार करने को कहा है। इसके बाद इन शहरों में रिंग रोड का खाका तैयार किया जाएगा। आपको बता दें कि रिंग रोड का विधिवत प्रस्ताव लेकर सूबे के पथ निर्माण मंत्री नितिन नबीन ने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात की थी। अगली बड़ी खबर, bihar के चाय को मिलेगी राष्ट्रीय पहचान, कृषि मंत्री और सचिव चाय कारोबारियों के साथ करेंगे मंथन। जी हाँ, bihar में पैदा होने वाले चाय को जल्द ही राष्ट्रीय पहचान मिलेगी। यहाँ उत्पादित होने वाले चाय के लिए खास लोगो तैयार किया जा रहा है। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि bihar की चाय को राष्ट्रीय पहचान दिलाने के लिए भारतीय चाय बोर्ड को पत्र भेजा गया है। देश में चाय के उत्पादन, प्रसंस्करण व घरेलू व्यापार के साथ साथ निर्यात को बढ़ावा देने के लिए बने भारतीय चाय बोर्ड में bihar को छोड़कर चाय उत्पादन करने वाले दूसरे राज्यों के प्रतिनिधि पहले से शामिल है।
अगली बड़ी खबर, bihar में नल से जल रुका तो नपेंगे ठेकेदार, 24 घंटे में शिकायत दूर नहीं होने पर 2000 रुपये का लगेगा जुर्माना, आठ हुए ब्लैक लिस्टेड। जी हाँ, bihar के घरों में अगर नल से जल रुका तो इसका जुर्माना ठेकेदारों से वसूला जाएगा। पीएचईडी डिपार्टमेंट की तरफ से इस संबंध में आदेश जारी कर दिया गया है। इसके मुताबिक एक दिन भी अगर घरों से नल से जल नहीं पहुंचता है तो कॉन्ट्रैक्टर को 2000 रुपये तक का जुर्माना चुकाना पड़ सकता है। ये कार्रवाई केवल ठेकेदारों तक ही सीमित नहीं है, विभाग के इंजीनियर पर भी इसकी गाज गिरेगी। जिस इलाके में नल का पानी रुकेगा इसके लिए वहां के जूनियर और असिस्टेंट इंजीनियर भी दोषी माने जाएंगे, इसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। विभाग की तरफ से अभी तक लगभग एक सौ अड़तीस कॉन्ट्रैक्टर को डिबर किया गया है, साथ ही आठ को ब्लैक लिस्टेड किया गया है। अगली बड़ी खबर, bihar म्यूजियम में बाल, महिला और bihar दिवस पर फ्री एंट्री, सीएम नीतीश कुमार ने दिया निर्देश। जी हां, प्रत्येक वर्ष 7 अगस्त को bihar म्यूजियम का स्थापना दिवस मनाया जाएगा। इस दिन राज्य के बच्चे और बच्चियों को विशेष रूप से आमंत्रित कर म्यूजियम का भ्रमण कराया जाएगा। महिला दिवस पर महिलाओं, बाल दिवस पर बच्चों और bihar दिवस पर वरिष्ठ नागरिकों को bihar म्यूजियम में निःशुल्क भ्रमण का मौका मिलेगा। यह निर्णय मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में bihar संग्रहालय समिति की नवगठित शासी निकाय की पहली बैठक में लिए गए हैं। एक नए मार्ग स्थित संकल्प में हुई बैठक में मुख्यमंत्री ने गांधी जयंती पर भी bihar म्यूजियम में निःशुल्क भ्रमण की व्यवस्था का निर्देश दिया है। बड़ी खबर, कैमूर जंगल छह महीने में बनेगा टाइगर रिजर्व, वाल्मीकि नगर से दोगुना होगा, एनटीसीए को जल्द भेजा जाएगा प्रस्ताव, 75% प्रक्रिया पूरी। जी हाँ, कैमूर अभ्यारण्य bihar का दूसरा टाइगर रिजर्व बनेगा। इसके लिए पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग करीब 75% प्रक्रिया पूरी कर चुका है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के निर्देश पर कैमूर जंगल की मैपिंग कर बफर जोन और कोर जोन तैयार कर लिया गया है। जल्द ही विभाग इसकी सूची एनटीसीए को भेजेगा। बफर जोन में 18 गांव भी है, सभी गांव को सुरक्षित रखा गया है, ग्रामीण शिफ्ट नहीं होंगे। सूची मिलने के बाद एनटीसीए की टीम कैमूर अभयारण्य का जायजा लेने पहुंचेगी। पर्यावरण, वन एवं जलवायु विभाग के मुताबिक कैमूर जंगल टाइगर रिजर्व के सारे मानकों को पूरा करता है। अभी अभयारण्य में कौन कौन से जानवर है, कितनी संख्या में है, इसका सर्वे चल रहा है। यह सर्वे अगले माह में फाइनल हो जाएगा। उम्मीद है कि छह माह में एनटीसीए कैमूर अभयारण्य को टाइगर रिजर्व घोषित कर देगा। यह वाल्मीकि नगर स्थित टाइगर रिजर्व से दोगुना बड़ा होगा। बड़ी खबर, bihar में बस की यात्रा हुई और सुरक्षित, 24 घंटे रहेगी सरकार की नजर, तुरंत मिलेगी ऑन स्पॉट मदद। जी हाँ, यात्री सुरक्षा को देखते हुए सार्वजनिक वाहनों की अब परिवहन मुख्यालय से लाइव ट्रैकिंग हो सकेगी, यानी बस व टैक्सी जैसे सार्वजनिक वाहन कब कहाँ है इसकी हर पल जानकारी मिलेगी। वाहनों के लोकेशन के लाइव ट्रैकिंग के लिए परिवहन विभाग मुख्यालय में कमांड एंड कंट्रोल सेंटर शुरू हो गया है। मंगलवार को परिवहन मंत्री शीला कुमारी ने इसका उद्घाटन किया है। पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर पटना से लाइव ट्रैकिंग की शुरुआत की गई है। फिलहाल bihar राज्य पथ परिवहन निगम की बसों की रियल टाइम मॉनिटरिंग की जा रही है। इसके बाद अन्य शहरों में संचालित सार्वजनिक परिवहनों के वाहनों में यह सुविधा शुरू की जाएगी। परिवहन मंत्री ने बताया कि सार्वजनिक परिवहन के वाहनों में महिलाओं एवं यात्रियों की सुरक्षा के उद्देश्य से व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस और इमरजेंसी बटन लगाया जाना अनिवार्य किया गया है। इससे सार्वजनिक परिवहन के वाहनों की कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के ज़रिए लाइव मॉनिटरिंग की जा सकेगी। एक अगस्त 2022 तक प्राइवेट बसों में वीएलईडी एवं इमरजेंसी बटन लगाया जाना अनिवार्य हो जाएगा। बड़ी खबर, bihar में पुरानी गाड़ियों के लिए खुलेंगे स्क्रैप सेंटर, जून से लिया जाएगा आवेदन, रोज़गार का होगा सृजन। जी हाँ, राज्य में पुराने और अनफिट गाड़ियों के लिए स्क्रैप सेंटर खोला जाएगा। इसको लेकर जून से आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी, जिसमें आम लोगों की भागीदारी होगी। परिवहन विभाग ने इस योजना के तहत काम पूरा कर लिया है। वहीं स्क्रैप सेंटर खोलने के लिए आम लोगों के लिए रोज़गार सृजन हो सकेगा। सेंटर से अनफिट व पुरानी गाड़ियों को स्क्रैप केंद्र पर नष्ट होने पर वाहन मालिकों को छूट का लाभ मिलेगा। गैर व्यावसायिक गाड़ियों के लिए नई गाड़ी की खरीद पर टैक्स में 25 प्रतिशत, जबकि व्यावसायिक गाड़ियों के मामले में 15 प्रतिशत की छूट मिलेगी। विभागीय सूत्रों के अनुसार स्क्रैप सेंटर के लिए इच्छुक आवेदकों को करीब 11 लाख रुपए खर्च करने होंगे। इसमें 10 लाख बैंक गारंटी ली जाएगी। इसके अलावा एक लाख रुपए निबंधन फ़ीस देनी होगी। वहीं कबाड़ केंद्र खोलने की मंजूरी 10 वर्षों के लिए दी जाएगी। बड़ी खबर, bihar में जल संकट की समस्या नहीं, पानी की समस्या हो तो इस नंबर पर करे कॉल 24 घंटे के अंदर होगा समाधान। जी हाँ, bihar में भीषण गर्मी पड़ने के बाद भी इस बार जल संकट की स्थिति नहीं है, न ही राज्य के किसी ज़िले में ऐसी स्थिति बनती दिख रही है। bihar के पीएचडी मंत्री रामप्रीत पासवान ने मंगलवार को बताया कि सरकार पूरे पंचायत पर नज़र रख रही है। राज्य के पहाड़ी इलाकों में भी फ़िलहाल स्थिति बेहतर है। जल स्तर की शिकायत के लिए मंत्रालय की तरफ़ से विशेष टोल फ्री नंबर जारी किया गया है। पानी की समस्या होने पर जनता one eight double zero one two three double one two one number पर शिकायत कर सकते हैं। मंत्री ने 24 घंटे के भीतर इसके समाधान का भरोसा दिया है। उन्होंने बताया कि पहाड़ी इलाके और कैमूर के जनजातीय क्षेत्रों में टैंकर से पानी पहुँचाया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, पटना विश्वविद्यालय में नए सत्र के लिए नामांकन प्रक्रिया 2 मई से शुरू, पीजी के लिए 1 जुलाई से आवेदन। जी हाँ, पटना विश्वविद्यालय में नए सत्र 2022-23 में नामांकन की प्रक्रिया तेज़ी से चल रही है। पहले के सत्र को नियमित करना बड़ी चुनौती है। नामांकन के लिए बीएन कॉलेज को नोडल कॉलेज बनाया गया है। पीयू में स्नातक नए सत्र में नामांकन के लिए 2 मई से ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म 4 जून तक भर सकते हैं। लिखित प्रवेश परीक्षा 18 जून को होगी। एक ही आवेदन पर छात्र सभी कॉलेजों के लिए योग्य होंगे। वहीं इसी तरह पीजी रेगुलर कोर्स के लिए 1 जुलाई 2022 से आवेदन फॉर्म भरा जाएगा। अंतिम तिथि 20 जुलाई है। पीजी रेगुलर के लिए जिस विषय में लिखित परीक्षा के आधार पर नामांकन होंगे, उन विषयों की लिखित परीक्षा की 25 और 26 जुलाई को होगी। आज के लिए आपका सवाल बताएँ कि bihar में बढ़ते हुए कोरोना के मामले को देखते हुए राज्य सरकार को नई गाइडलाइन जारी करना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ।